आपको दिवाली पर हर्दिक शुब कामना एंट क्लास हे है दोस्तो दोस्तो ऑनको दिवाली पर इस्तिमाल होने वाले जो हम शबद या वाक के बोलते हैं इनको इंगलिश में कैसे बोलेंगे यह हम आज की क्लास में सीखेंगे बहुत interesting class है दोस्तों, आपको ध्यान से end तक पूरी वीडियो को देखना चाहिए, देखे, आज का जो topic हमारा हुए, दिवाली vocabulary, दिवाली से संबनित शब्द, तो एके करके सीखते हैं, दिवाली में दोस्तों क्या होता है, दिवाली के दिन, चारों तरफ प्रकाश फैला हो और दिवाली या दिवाली ये बहुत ही शुभ अफसर होता है, शुभ अफसर इसलिए है क्योंकि इसको बुराई पर अच्छाई के विजय के प्रतीक के रूप में भी देखा जाता है, तो दोस्तों शुभ अफसर को इंगलिश में बोलेंगे, auspicious occasion, auspicious occasion का मतलब है, शुभ शुभ अफसर, अच्छा दोस्तों जैसा मैंने आपसे कहा, कि दिवाली के दिन चार उतर प्रकाश फैला होता है, तो बिजली वाली लड़ी भी जलाते हैं लोग, और मिट्टी के दिए जलाने की परंपरा हमारे देश में शुरू से रही है, मिट्टी के दिए जरूर जला अरसन का मतलब है, मिट्टी का बना हुआ, अरसन लैंप, लैंप का मतलब होता है दिया या दीप, लैंप एक और भी लैंप होता है बड़ा जो जलाते हैं, और दिये को भी लैंप ही कहा जाता है, तो अरसन लैंप का मतलब है, मिट्टी का दिया, दिया या दिप, अच्छा candles का मतलब है दिये या मोंबत्पियों को जलाना दिये जलाना या मोंबत्पियां जलाना उसके बाद जो अगला term है हमारा दोस्तों वो है fireworks fireworks या firecrackers fireworks या firecrackers का मतलब है पटाखे generally अपने देश में हम लोग firecrackers ज्यादा इस्तिमाल करते हैं बट fireworks का भी वही मीनिग है जो firecrackers का मीनिग है fireworks actually बड़ी चीज है fireworks में सब कुछ आजाता है जैसे आप देखेंगे कि कई बार जो आस्मान में जाके बहुत काफी दूरी तक वो रोशनी होती है और ऐसे लगता है जैसे फूल बरस रहे हो तो यह पूरा जो है यह fireworks है और जो fire crackers है वो जो पटाखे होते हैं जो फटते हैं नीचे उनको firecrackers कहना चाहिए यानि firecrackers जो है वो fireworks का एक हिस्सा है ऐसे हम को समझना चाहिए बट जनरली पटाखों के लिए आप दोनों ही words का इस्तेमाल कर सकते हैं तो fireworks या firecrackers का मतलब है पटाखे या आतिश बाजी वह एक व्यापक एक बड़ा टर्म है तो दोस्तो fireworks या firecrackers अच्छा अब हम पटाखे चलाते भी तो है पटाखे चलाने को इंग्लिश में क्या कहेंगे अगर आपको international level की इंग्लिश बोलनी है तो आपको कहना चाहिए let off fireworks और American English में ज्यादा बोलते है set of तो let off या set of set of American English है let off या set of fireworks का मतलब है पटाखे चलाना नहीं तो अपने देश में जो चलता है वो चलता है burst firecrackers यह ज्यादा चलता है इसका मतलब यह नहीं कि कोई भी गलत या सही है सारे सही है मैं तो सिर्फ आपको यह बतारो कि कौन सा कहां पर ज्यादा चलता है internationally अगर आपको बोलना अमेरिकन तरीके से ज्यादा बोलना हो तो set of fireworks और इंडिया में जो ज्यादा चलता है वो है burst firecrackers इसका भी मेनिंग है पटाखे चलाना अच्छा जब प्रकाश पर भी है रोश्नी का ही त्योहार है तो चारों तरफ जगमग रोश्नी होती है दिवाली की रात में पूरा द illuminated का मतलब है जगमग यानि रोश्नी से जगमग चारों तरफ जो प्रकाश फैला होता है तो illuminated उसके बाद दोस्तों दिवाली की रात में क्या देख पूजा भी होती है तो आप उसको perform पूजा बोल सकते है का मतलब है पूजा करना perform पूजा अच्छा पूजा जो word है अब य Oxford की dictionary में शामिल हो चुका है इसलिए अभी English का word है जरूरी है कि हम हर बार पूजा के लिए worship word का ही इस्तेमाल करें अब अगर आप पूजा बोलेंगे तो भी गलत नहीं होगा क्योंकि Oxford की जो dictionary है उसमें पूजा word शामिल हो चुका है Oxford वाले ही English के माईवाप में उनकी dictionary में जो और शामिल हो जाए इसलिए आप perform का मतलब करना और पूजा का मतलब है पूजा तो perform पूजा का मतलब होगी आप पूजा करना और दीवाली की राप में क्या होता है लोग मिठाईया बाटते है खुषी का मौका है खुषी का तो तो distribution sweets disputes, distribution का मतलब है generate boughtna, sweets का मतलब है तो मिठाईया, आप boughtna को कहेंगे distribute है कि अब अगर आपकोét जूड़े हुई यह बाते बोल ली ओग तो आपको बिल्कुल भी दिकत नही हो जयसे कि आप बोनना चाते हैं चलो पटाखे चलाते हैं तो आप कह सकते हैं Let's burst firecrackers या Let's set off या let off fireworks या firecrackers इस तरीके से आप बोल सकते हैं तो दोस्तों आगर आपको class अच्छी लगी हो तो please वीडियो को like करें और share करें और channel को subscribe करें और अगली बार जब मैं आपसे मिलेंगा तो आप नीचे comment box में लिखिए मैं पूरी कोशिश करूँगा कि जल्ली से जल्ली आपको उस पर एक वीडियो बना करके देदूँ मैं दिवाली के अफसर पर यही कह सकता हूँ दोस्तों कि भगवान करें, अल्ला करें कि जो भी उपर वाला है मारा जो भी God है उनकी किरपा आपके उपर हो और आपके जीवन में अगर कोई भी तकलीफ है या दुख है तो आपके जीवन से वैसे ही चले जाए जैसे रोष्णी के जलने से अंधेरा चला जाता है मैं यही आपसे आपके लिए मैं यही मनोकामना रखता हूँ